अक्सर आपने देखा होगा कि माता की बात करे तो सेल पर सवार होती है या घोड़े पर सवार होती है या हंस पर सवार होती है लेकिन मद्यप्रदेश के पुरहनपुर जिले में केसा माता का मंदीर है यहाँ पर बोचरा माता मुर्गे पर सवार है या करीब 100 साल कुराना प् प्रसंद करते हैं जब मंदिर के पुजारी रितेश भगस से रोकल 18 की टीम ने बात की तो उन्होंने बताया कि यह प्राचिन बोच्रा माता का मंदिर है यह गुजराती समाज की कुल्देवी माता है समाज में शादी व्याय सुपकार होने पर सबसे पहले माता की पुजा अर साथ चड़ाते हैं जिले में यहां प्राचिन ऐसा एक मात्र मंदिर है जहां पर सभी समाज जन दर्शन करने के लिए पहुषते हैं शार्द्य नवरात्र में नो दिनों तक सुबह शाम मां बुच्रा माता की पूजा अर्चना कर आर्थि की जाती है जिसके बाद भक्त गर मतलब यह बार मारष्ट वारष्ट के सभी जन यहां पर आते दर्शन करने के लिए क्योंकि मात्र बर्हानपूर में इस्तित है मुर्गी के बेटी भी देवी है यह खाली बर्हानपूर में है और इसके अलावा मंदिर इसका बड़ा मंदिर गुजरात के अंदर है महसाना इसके जिले गंद यह गुजराती लोगों के साथ साथ में किन्नर हों के भी कुल दे वी है कैसे इस इस्ताफना मंदिर को हमारे बड़े बुजर्गों करवाए हैं समाज के बुजर्गों ने काँ कहा शाते हैं भठ दप्त दर्सनों के लिए महारश्च से गज़ाइस कहा जाते हैं सूरत से है हम यहां पर अनत मांगियाती है पालकि इसकी पालकी निगलती है मतलब यहांसे जी साथ कि तुल्या देवी ​ह मायनमीट में उसकी और ये माता दोनों मननत मांगे जाती है तो फिर शादियों ब्याओं में इसमें उसमें खपर खेले जाता है पालकी के इसमें घर पर उनके घर पर लेके जाते है तो पुजा पार्ट पालकी के वालकी के लेके आके बड़िया बिल्कुल धुम्दाम से रहसोस से लेके जाते हैं लोग और फिर वहाँ पे खपर के ले जाता है माता को बसंद करने के लिए अंगार जलाके हाथों में लेके खिलते हैं नितेश भगत